मोदी जी ने बहुत कमाल की बात कही थी कि go vocal for the local हम इतने सारे franchises हैं नाम नहीं लेना चाहूंगा पर बहुत सारे franchises हैं हम उनके making videos को इतना जादा शेर कर सकते तो क्या हम इस video को शेर नहीं कर सकते can we go vocal for the local तो आवाज सुनके आपको पता चली क्या होगा आइंड इसके अंदर कॉन है काइस यार कलर देख रहे हो इसको देखके मतलब मेंको दो क्यामरे सी देखके पानी आ जा रहे है चले गए हैं इसके अंदर वूँ ऐसे टॉफ टाइम में जो सबसे में चीज आता है वो होता है सेफटी और क्वालिटी आज में आ रहे हैं एक बहुती स्पेशल जगह है जिस जगह का नाम है दा हंगरी कैटरपिलर अगर मैं इस लोकेशन के बार में बताऊं तो पीछे ही है मुकुंदपूर बस स्टैंड आक्शिली मैं यही से क्रॉस कर रहा था तभी मेरे को यह एक आउटलेट दिखा और यह आउटलेट काफी अच्छा लगा में को बाहर से देखने से बहुती एकदम कॉंपाक्ट और बहुती क्लासी सा जैसा हम आज के डिट पे एक्सपेक्ट देखते रहो अगर मेन्यू की बात करो तो मेन्यू तो यहाँ पे एकदम नेवर एंडिंग मेन्यू मेरे को नजर आ रहा है विकॉस काफी कुछ है नूडल्स राइस सूप मोमो रोल्स प्राइड आइटम्स सैंडविचेज बर्गर्स मैगी पास्ता ओमलेट शेक्स स्टार अगर देखा जाए तो सब के लिए ही कुछ ना कुछ है यहाँ पे खाने के लिए और साती साथ बहुत सारी अमेजिन से यहाँ पे ओफर्स भी चल रहे हैं जैसे कि अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हो यहाँ पर अपने फ्रेंज या किसी के भी साथ आते हो तो आप अपन 20 रुपीज का कैश बैक मिलने वाला है और यह मिनिममम ओडर वैल्यू अफ 299 रुपीज आपको करना कुछ नहीं है बस इस पर्टिकुलर जगह का यह जो हंगरी कैटरपिलर यह जो जगह है इस जगह का एक रिव्यू डालना है अपने सोशल मीडा प्लाटफॉम पे और द सोशल मीडिया का जितने भी हैंडल से आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और तो यह भी हमारा जो चिली बेवी कॉन है क्रिस्पी चिली बेवी कॉन है इसके उपर लग चुके हैं बहुत चारे मसाले तो भाईया बताई इसमें क्या-क्या गया है से पहले यह रेट शुली पेस और आपका नमग ब्लैक पेपर वाइट और यह गालिक पेस तो यह सारा सब कुछ इस पर गया है अब हम इसको क्या करने वाले हैं इसमें कॉन फ्लावर और मैदा से करके मिक्सिंग करके बैटर बना के बस प्राइड होगा तो यह चलागे इस सब्सक्राइब काने इस थी काल फ्राइब हो रहे है तब तक यहां पर हम लोगों ने डैस का लिया विद्वर क्या कैटर इस हम लोगों ने आ पर ए रेड स्चांत केram काफी टेस्टी सा एक डिश बनने वाला है तो यह बनते हुए हमारा हॉट गार्लिक नूडल्स दिखने में काफी अमेजिंग लग रहा है और आई होग की टेस्ट में भी वैसा ही अमेजिंग हो अभे जानते हा है अपने शेफ से की शेफ ने इसमें क्या-kय डाला है तो शेफ आप पहले बताओ कि इसमें क्या-kया गया है जै इसमें गार्लेक और चीली फेसी सज्वान हो गया है लो यह था पूरा प्रसेस इस नूडल्स की पिछी एक यालाच में विनिगर अब मैं बस एकदम से वेट नहीं कर पा रहा हूँ इसको खाने के लिए ये इतना जादा अमेजिंग लग रहे है यार कलर्स कितने अच्छे से उभर के आ रहे है तो अभी तयार हो रही है हमारी दूसरी डिश जो की है चिली जो की है क्रिस्पी चिली बेबी कॉन यार कलर जो है न मतलब देख रहो कितना एकदम नाचुरल चीज़े जब पढ़ती है तो ऐसा ही लगता है शेफ ये कौन सा पेस्ट था वो आपका सेजवान पेस्ट है ये सेजवान पेस्ट गया इसमें और यार ये सेजवान पेस्ट आलने के बाद कलर और ही ज़ादा कुछ निखर के आ गया देखने में तो काफी टेंप्टिंग लग रहा है ये गया इसमें चिली सॉस ये टोमाटो सॉस So sauces भी चले गए हैं इसके अंदर इसमें हलका सा पानी गया है I guess ताकि वो जो consistency है वो consistency ला सके And by God, क्या खुश्बू उठ रही है यार, क्या खुश्बू उठ रही है काश मैं कैमरे के दुरू आप लोग को ये खुश्बू अगर दिला पाता है तो वाकई में यह गया इसमें salt यह क्या गया इसमें शेफ black pepper, white pepper तो इसमें गया salt, black pepper, white pepper और साथ में थोड़ी सी चीनी अब यह गया इसमें हलका सा vinegar थोड़ा tangy flavor के लिए vinegar गया इसमें सही बन रहे है वैसे अगर आप भी चाहो तो यहाँ पर आके आप खा सकते हो हम कहा है हम है at the hungry caterpillar जो की आपका mukundapur bus stop जो है उसके just pass में है और हाँ अगर आप Google पे अगर आप Google में location डालोगे तो भी आपको इसका location मिल जाएगा हाला कि मैं वीडियो के description में भी इस particular जगे की जो है वो Google location दे दूँगा शेफ इसमें उपर से क्या गया इसमें उपर से वाइट तिल डालके इसको garnish कर दिया गया है और यह हो गया तयार और यह bowl में इसको डाल रहे है इसकी कर रहे है packing guys यार color देख रहे हो इसको दो देख के मतलब में को दो camera सी देख के पानी आ जा रहे है शेफ कौन से डिश बन रहे है अभी यह वेज चीज कौन सैंडविच बन रहा है यह बन रहा है वेज चीज कौन सैंडविच यार मैं तो हूँ ही वैसे बहुत बड़ा चीज लव तो यहाँ पर जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ red capsicum green capsicum और प्याज जो है इसको हम लोगों ने अच्छे से dice कर लिया है और अभी है जो हम लोगों ने onions और capsicum को dice किया था उसके साथ चल लगया यह sweet corn यह frozen corn है और यह काफी fresh है ऐसा नहीं कि इनोंने बाहर रखा वाथ था इनोंने इसको refrigerate करके जो proper इसका method होता है इसको refrigerate करके रखा और यहां पर डाला है अब इसके further preparation के लिए शेफ इसमें हम क्या डाल रहे है सबसे पहले salt जाएगा अलगा black paper जाएगा अलगा white paper जाएगा बाकी हम लोगा यहां पर जो इंडिन चिलता है मैगी मसाला वो जाएगा थोड़ा सा औरिगानो जाएगा ओहो इसमें औरिगानो भी गया तो भाई देख रहो मतब कोई भी कंजूसी नहीं हो रही है यह जो मेंको quantity लग रहा है काफी sufficient लग रहा है कि अगर आप एक चीज कौन sandwich order करते हो तो आएगेस यह काफी sufficient होना चीए इसको पस जाएगा बाकी cheese spread और इसके ओपर गया यह बहुत ही कमाल सा cheese spread तो यह लोजी आगए हमारे bread के slices और इस पर सबसे पहले आएगेस यह मखन जा रहा है यह कौन सा बटर अप यूज करते हो अमूल बटर ओहो तो यह अमूल बटर जाता हुआ सबसे पहले और इसके ओपर भी हम थोड़ा सा cheese जो spread है उसको डाल रहे है ताकि यह प्रॉपरली जो है पूरा चीजी लगे तो हमारे जो bread के slices जो हम लोग ने तयार किये अब उसमें जा रहा है हमारा बहुत ही amazing सा mixture और शेफ यह जो हमारा mixture इस पर गए अभी क्या grill भी होने वाला है हाँ यह grill होगा पस sandwich machine पर तो यह अभी grill होगा इस machine पर जो कि अभी preheat करने के लिए रखा हुआ है तो अभी cheese की end हुई नहीं है हमने इसके ओपर cheese spread डाला था और इसके ओपर जा रहे है अमूल का processed cheese so यह वाकई में काफी जादा cheese होने वाला है और मेरे मूँ में पानी आ रहा है बोलते बोलते मैं बोल भी नहीं पार हूँ properly देख लो quality में कोई भी compromise नहीं हो रहा है proper अमूल का ही cheese यूज हो रहा है और यह बुसक्यों पर थोड़ा सा और बटर ताकि यह bread जले नहीं तो हमारा जो bread है वो अभी चला गया है इस machine के अंदर और यह grill होने वाला है शेफ यह कितने देर के लिए grill होगा बस दो से तीन मिनिट के लिए तो यह दो से तीन मिनिट के लिए जब तक यह grill होता है तब तक हम बात कर लेते हैं यहां के shop के owner से भाया क्या नाम है आपका पुम प्रकाश नाम है मेरा यह आपकी shop कितने कितने time पुरानी है यह हम लोग के चार मीने हो गई यह shop की जैसे lockdown खतम हो वैसे हम लोग स्टार्ट किये तो लोग डाउन में जहां लोगों के सब कुछ बंद हो रहे थे वहां पर भाया ने बहुत ही एक अमेजिंग सा वो तयार हो गया है ओ ओ ओ ओ ओ ओ भाई यह जो sandwich है यह तो मतब लग रहा है लाक रुपए की sandwich है यह marks तेख रहे हो यार यह marks असल में पता है बहुत ही crunchy हो जाते है और यह हो गई प्लेटिंग और इसके साथ आप कुछ sauce वगरा भी कुछ देते हो तो इसके साथ जाता है tomato sauce तो यह लोग जी यह भी हो गई तयार अभी चलते हैं हम अपने food की tasting किसी भी चीज को खाने के दो तरीके होते हैं सबसे पहले उसको आखों से खाओ तो यह जो है व और आप लोगों को भी खिला रहा हूँ यह देख रहो यह हमारा crispy chili baby corn यार यह देख रहो कितना सहीज का जो है color निकल के आया है और इसमें जो ingredients यूज के गए हैं वो भी काफी सही है और यह है हमारा veg hot garlic noodles और इसी के साथ यह हमारा cheese corn grilled sandwich तो अब मैं इन तीनों चीजों को taste कर करने वाला हूँ काफी खूपशूरत लग रहा है यार इस जगह की तरह ही खाना भी बहुत ही जादा घूपशूरत लग रहा है और आम डाम शूर की जो taste है taste भी काफी अच्छा होने वाला है तो इस अकेले date पे मैं तो हूँ मेरे साथ है यह बहुत ही एक स्वादिष्ट स जो का चीली बेभी कउन क्रिस्पी चीली बेभी कॉन टु बी प्रेसाइज लिए टेस्ट कने वाला हूँ और बताऊंगा किसका टेस्ट कैसा है इसको भनते वे पुरा प्रोसेस मैंने देखा और प्रोसेस देखने के बाद बिल्कुल से भी रजिस्ट नहीं हो रहा है लो कियां गया है हल्का सा विनेगर का टांगी नेस है एंड काफी कम थोड़ा सा मिठास है फ्लेवर्स बहुत पिंठाथे मैको तो सबसे कमाल की बाद लगती है उसका क्रिस्पीनेस अगर वह क्रिस्पी आना पड़ेगा, The Hungry Caterpillar पर आके यहां पर खाओ, बहुत ही attractive से discount offers भी चल रहे हैं, उस discount का फायदा लो, और अगर आप यह मुकुंदपूर के आसपास के 2 km के radius पर रह रह रहे हो, तो आपके लिए भी free delivery है, on the orders, above 200 रुपीस, वैसे मैं यह पूरे food की costing भी इस video के end में बता hot garlic noodles, जो इसका aroma है, वो अपने आप में ही एक अलग सी आपके पेट में जगाय कर देने वाला है, and जिस हिसाब से इसमें जो चीजे यूस की गई है, जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ कि यहां पर green capsicum है, red capsicum है, तो यह सारा जो एक color add कर देता है आपके food में, एक अलग सा जो texture add कर देता है food में, वो भी अपने आप में कमाल का हो जाता है, तो करते हैं इसको taste, यह यहां का best seller है, काफी अच्छा है, वैसे मैं vegetarian की dishes इसलिए दिखा रहा हूँ, because मैं vegetarian हो, पर non-wage में भी यहां पर बहुत कुछ explore करने को मैं non-wage के बारे में भी आपको भी बता देन वाले है, normal noodles हम सभी खाते हैं, पर यह जो है, इसका flavor थोड़ा हटके है, वो एक garlic का, एक strong सा flavor आ रहा है, साती साथ आपका, जितने भी इसमें veggies यूज किये गए हैं, बहुत ही balanced है, and जो tanginess है हलका सा vinegar का, वो भी आ रहे, so it's a flavorful combination, and बहुत दी कमाल की dish है, आप इसको भी taste कर स रखते हो, यह यहां का best seller है, so हमारी जो last dish है, वो है, यह cheese corn sandwich, cheese corn grilled sandwich, जिसके अंदर हमने भर-भर के जो है, cheese डाल रखा है, and बहुत ही अच्छा लग रहे है, देखने हैं, बहुत ही अच्छा लग रहे है, cheese से completely loaded है, मैं यह जो सबसे पहला piece है, वो मैं कैमरी के सामने रहे हो, cheese पूरा भरा हुआ है, और इसके अंदर corn है, फिर उसके बाद आपका capsicum है, red capsicum है, green capsicum है, masala है, so भाई मेरे को तो जो sandwich रहता है, वो sauce के साथ खाने भी मज़ा आता है, तो लेते हैं sauce, sauce को सबसे पहले फाड़ेंगे, साथ में है ये cheese loaded sandwich, इसके उपर लगाएंगे थोड़ा सा sauce, और टेस्ट करते हैं, यह डॉमिनोस की याद आ गई, बहुत ही honest एक opinion है मेरा, जब डॉमिनोस का extra cheesy pizza खाते हो न, ये एकदम से उसकी तरह लग रहा है, और साथी साथ आपको veggies भी मिल रहे हैं इसके अंदर, कमाल का flavor है, बहुत ही कमाल का flavor है, यार इसमें से जो cheese है न, देखो cheese पूरा overloaded है, cheese पूरा निकले जा रहा है एकदम से, बहुत ही कमाल का है, वाउ, I guess, डॉमिनोस, इसके थामने, fail है, में को sandwich बहुत कमाल कर रहा, जो sweet corn की sweetness है, वो बहुत अच्छे से आ रही है, जो इसमें जो capsicum पड़ा हुए, उसका जो एक crispiness रहता न, capsicum का crispiness है, साथ में bread, of course crunchy है, और जो cheese है, वो तो mashallah, cheese तो गजब का ही कमाल कर रहे है, तो मैं करता हूँ, यह सारा cheese को खतम, फिर मिलता आपको खाने के बाद, तो जिन भाईया ने हमें इतना amazing से खाना खिलाया, जो hungry caterpillar के owner है, वो है यह भाईया, तो भाईया, इस shop के timing क्या क्या है, यह shop के timing से है, कि हम लोग 12 बज़े सुबा से लेकर 12 बज़े राद तक खोले रहे, और यहाँ पर किसी को आना हो, तो वो कैसे आ सकता है, इस जगह का location के बारे में आप ठोड़ा बताईएगा, मुखंदूपूर मेन रोड है, जो यहाँ पर है अपना बाईपास देखा जा रहा है, मुकंदूपूर मेन रोड यहां से एरेंठेगोर ओर जाता है, यह पर आरेंठेगोर होस्पिटेल है, और बगल में अभी दिपता है, तो यह जो बडा सा टावर है, यही है, जो lights आप देख पार हो, tower के lights है, तो यह अभी दिपता है, तो यह अभी दिपता है, और यह अभी दिपता टू है, आप ठिक bypass तो उटरते ही हम लोग के shop देखा जा सकता है, तो मैं आपको एकदम प्रॉपर लेकर explain कर दूँ, तो यह है वो bypass वाला road, इधर है आपका Ruby, Ruby से अपने लेना है left, और यह जो road है, this goes towards RN Tagore Hospital, यहाँ पर आपको राइट इन साइट पे एक मोंजिनीज का भी outlet दिख जाएगा, इसी के बगल में है, यह बहुती कमाल का food outlet, जिसका नाम है, The Hungry Caterpillar, तो आप आओ यहाँ पे, आके enjoy करो, देख रहे हो कितना खुबशूरत सा और बहुती प्यारा सा setup है, जादा कुछ Hanky-Panky स्टाफ नहीं, बहुती प्यारा सा setup, दिखने में भी काफी अच्छा है, and hygiene भी यहाँ पे maintain किया गया है, food का quantity भी काफी अच्छा है, and quality भी काफी अच्छा है, तो अभी बात कर लेते हैं, food के pricing की, हमने टेस्ट किया तीन ड sandwich, यह मैं बार-बार grilled use कर रहा हूँ, because बहुत जगा पे आपको sandwiches जो है वो बिना grill किये वे ही मिल जाते हैं, but यहाँ पे grill किये वे थे, तो भी यह pricing कैसा है, सबसे पहले आप बताए मिको की, जो crispy chili baby corn था, उसका price कैसा है, crispy chili baby corn का आपका price है 149, 149 रुपीज में इतना flavorful crispy chili baby corn साथ में आपको जो garlic, hot garlic noodles था वो, वो आपका 75 का एक plate, only 4 रुपीज 75, एक बहुती sufficient quantity है, अगर आपको भूख लग रहे हैं, तो आप आराम से आपकी भूख मिट जाने वाली है, और साथ साथ जो इतना extra loaded cheese का जो sandwich था मेरा, cheese कान sandwich उसका price, वो 89 यही बात में आपको तबसे वीडियो के stat में बता रहा था, कि जो pricing है, वो pricing काफी economical रखी भी है, और भाया के इस shop का motto ही यही है, कि जो चीज हम बाकी सारी cafes में जाके इतना expensive खाते हैं, वो चीज हम normal, मतब उतना कुछ Hanky-Panky नहीं रखके भी, हम normally खा सकते हैं, उसका price जो है, वो भी काफी कम रहने वा सिर्फ यहां पर vegetarian dishes नहीं है, non-vegetarian में भी काफी सारी dishes available है, अगर मैं non-veg lovers की बात करो, तो यहां पर crispy chicken, chicken lollipop, chili chicken rice, sweet and sour chicken, बहुत कुछ है, वे यहां non-vegetarian में सबसे best seller क्या है, हम लोग के यहां पर best seller में crispy chicken है, और आपका chicken lollipop है, जो हम लोग अलगी तरीका से बनाते है यहां पर एकदम से non-vegetarian में भी अलग सा ही, एक पुरा महौल साज रखा है, non-vegetarian के लिए मैं वापस से यहां पर आऊँगा, अपने किसी non-veg friend को लेके, क्योंकि मैं तो भई है non-vegetarian हूँ नहीं, लेकिन हा, मैं ज़रूर यह promise करता हूँ कि non-veg भी cover करूँग एक दिन नहीं है, तो आप phone pay का इस्तेमाल कर सकते हो, online payment कर सकते हो, because अब तो हमारी सरकार नहीं बोल के रखा है कि भाया, digital India है, तो digital India में digital payment भी है, and with that said, this is your aviation guy, signing off for the day, I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, मोधी जी ने एक बहुत ही कमाल की बात कही थी, कि go vocal for the local, हम इतने सारे franchises हैं, नाम नहीं लेना चाहूँगा, पर बहुत सारे franchises हैं, हम उनके making videos को इतना जादा शेर कर सकते हैं, तो क्या हम इस video को शेर नहीं कर सकते, can we go vocal for the local, सोचे का जरूर इस बारे में, and चैशरी झाल